Hello everyone, welcome to Vedemy with the mission of educating India. तो मेरा नाम है Vishal Singh और इस वीडियो में बात करूंगा आपके बारे आपके साथ PhD एडमिशन के बारे में, ठीक है। तो जैसा कि पुराने सब्सक्राइबर को पता ही होगा, जो भी नए लोग आए हैं उनको भी बता दूं कि Vedemy में आपके साथ डिफरेंट डिफरेंट लेक्चर्स वीडियोस लाते रहेंगे, डिफरेंट डिफरेंट ट्रिक वीडियोस लाते रहेंगे। तो साथ ही साथ उन वीडियोस के साथ हम आपके लिए job related session, PhD related session, कहीं पे अगर ट्रेनिंग सेशन कंडक्ट किए जा रहे हैं उनके बारे में, डिफरेंट नई कोई फेलोशिप आई उसके बारे में, तो ये भी इंफॉर्मेशन आपके लिए लाते रहेंगे ताकि आप यहाँ पे अप्लाई करके आप यहाँ इनका फ़ायदा उठा सकें। क्योंकि होता क्या है कि अगर आप लाइक कि आगे जाके जेआरएफ क्वालिफाई कर लेंगे तो आपको पता नहीं चलता कि आप उसके बाद जेआरएफ क्वालिफाई करने के बाद आप कहाँ कहाँ अप्लाई कर सकते हैं, कहाँ कहाँ एलिजिबल हैं उसके लिए। तो मेन मोटिव इन वीडियोस का वही रहेगा ताकि आपके पास जेआरएफ क्वालिफाई करने के बाद भी आपको हेल्प की जाए। और जेआरएफ क्वालिफाई करने के बाद जब PhD में एडमिशन लेंगे तो उनसे भी रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे, लाइक आपको कैसे एब्स्ट्रैक्ट लिखना है, कैसे रिसर्च आर्टिकल लिखते हैं, कैसे रिसर्च गैप ढूंढते हैं, तो ये सब वीडियोस मैं लाता रहूंगा, ठीक है। तो उसी कड़ी में आज बा, बात करें हम PhD admission from IISER Thiruvananthapuram. IISER Thiruvananthapuram जो कि सिचुएटेड है केरला में, इसमें विंटर सेशन यानी वसंत सेशन के लिए PhD एडमिशन रिलीज हो चुका है, एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। एक समरी में बता दूं इसमें क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या रिसर्च एरिया है और क्या कहाँ अप्लाई, क्या क्या कौन कौन लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है, मास्टर्स इन बायोलॉजी या फिर उससे रिलेटेड कोई भी allied fields like microbiology, zoology, botany या एमएससी इन बायोलॉजी से रिलेटेड कोई भी अलाइड फील्ड्स, साथ ही साथ 60% इन मास्टर्स या फिर 6.5 सीजीपीए। अगर आपके यूनिवर्सिटी में सीजीपीए का क्राइटेरिया है तो 6.5 सीजीपीए, अगर आपके यूनिवर्सिटी में परसेंटेज क्राइटेरिया है तो 60%, ठीक है। नेक्स्ट एलिजिबिलिटी है जेआरएफ। हाँ जी हाँ, इसके पास आपके पास CSIR JRF, UGC JRF, DBT like कोई भी JRF examination, CSIR, DBT, ICMR, कोई भी जेआरएफ एग्जामिनेशन क्वालिफाइड होना चाहिए। साथ ही साथ GATE, GATE in ecology, life science and biotech. और जो भी जो भी स्टूडेंट्स ने अपनी मास्टर्स या bachelors central funded technical institute IISER, IIT या फिर एनआईटी में कर रखा और साथ ही साथ आपका सीजीपीए 8 के ऊपर है तो आप डायरेक्टली एलिजिबल है PhD के लिए, कोई भी जेआरएफ यहाँ पे मैंडेटरी नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं डिटेल्स के बारे में। आपको अप्लाई करने के लिए इस लिंक पे जाना है। ये लिंक आप इस पीडीएफ का भी लिंक और ये अप्लाई करने का लिंक, दोनों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप वहां जाके अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं जनरल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो सबसे पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जैसे मैंने बताया 6.5 सीजीपीए या फिर फर्स्ट क्लास इक्विवेलेंट जो कि 60% होता है in masters program related to respective university, ठीक है। लाइक 6.5% मास्टर सीजीपीए होना चाहिए मास्टर्स में या 60% जो भी आपका यूनिवर्सिटी क्राइटेरिया है। नेक्स्ट आपके पास CSIR JRF, UGC JRF या गेट, ये कोई भी जेआरएफ एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना होना चाहिए या फिर गेट क्वालिफिकेशन भी चलेगा। इसमें एलएस एलिजिबल नहीं है।
ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ना ही डीबीटी कैटेगरी टू एलिजिबल है। ठीक है, तो इसमें सिर्फ जेआरएफ एलिजिबल है, एलएस और डीबीटी कैटेगरी टू एलिजिबल नहीं है। डीबीटी जानते होंगे कि जो डीबीटी में दो कैटेगरीज वाइज रिजल्ट आता है, कैटेगरी वन ही जेआरएफ एलिजिबल होते हैं, कैटेगरी टू जेआरएफ एलिजिबल नहीं होते हैं। तो सिर्फ कैटेगरी वन एलिजिबल है और साथ ही सीएसआईआर में जिन्होंने सिर्फ जेआरएफ क्वालिफाइड किया वही इसके लिए एलिजिबल है। और जैसा कि मैंने बताया कि जो आईसर, आईआईटी, एनआईटी या आईसी से उन्होंने बैचलर्स या मास्टर्स का रखा हो और साथ ही साथ एट के ऊपर सीजीपीए हैं तो भी उसके लिए आप एलिजिबल हैं विदाउट एनी जेआरएफ एग्जामिनेशन। अब बात कर लेते हैं स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी की। जैसा कि ऊपर बता ही दिया है, बायोलॉजिकल साइंस में जो भी रिलेवेंट एरिया है उसमें आपके पास eligibility two, eligibility one, eligibility one वही जो percentage criteria, eligibility two JRF criteria, साथ ही साथ डीबीटी जेआरएफ और एससी में जेआरएफ एलिजिबल है। अब एक बात का ध्यान रखिएगा, गेट में सिर्फ ecology, XL, BT only eligible है। ठीक है, तो गेट का हर फील्ड से जो भी जिसमें जो जिस भी कैटेगरी में एग्जामिनेशन होता है उसमें सिर्फ इकोलॉजी, एक्सेल या बॉटनी ही एलिजिबल है। तो एक एक बात का ध्यान रखिएगा, जो भी जिन्होंने गेट इकोलॉजी में क्वालिफाई किया है तो वो सिर्फ इकोलॉजी के लिए, इकोलॉजी फील्ड्स के लिए भी कंसिडर किए जाएंगे, मतलब इकोलॉजी डिपार्टमेंट के लिए सिर्फ कंसिडर किए जाएंगे। और जिन्होंने सिर्फ गेट क्वालिफाई किया है, चाहे एक्सेल है चाहे बीटी हो, वो सिर्फ बायोइन्फॉर्मेटिक्स फील्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, मतलब कंसीडर किए जाएंगे। तो गेट जो है सारे फील्ड्स के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा, गेट इकोलॉजी सिर्फ इकोलॉजी फील्ड के लिए कंसीडर किया जाएगा और गेट एक्सेल यानी लाइफ साइंस या गेट बीटी यानी बायोटेक सिर्फ बायोइन्फॉर्मेटिक्स फील्ड के लिए अप्लाई कंसीडर किए जाएंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा। अब इन्होंने स्कूल वाइज रिसर्च एरिया बताया किस किस फील्ड में हम रिसर्च कर सकते हैं। लाइक बायोलॉजिकल साइंस में आप molecular biology, genome stability, molecular university, synthetic biology, evolutionary biology, जिसके लिए एक्सेल इकोलॉजी वाले सिर्फ इसी के लिए एलिजिबल हैं, chromatin biology, mutation, like different different categories हैं जिसमें रिसर्च एरिया होगा। और इसके नीचे इन्होंने वो टॉपिक्स भी मेंशन कर रखे हैं, मतलब स्पेसिफिक टॉपिक्स भी मेंशन कर सकते हैं जहां पर रिसर्च कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं और डिटेल्स के बारे में। तो बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। चल अब कैसे सिलेक्शन होगा, कैसे क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा। सबसे तो वही बायोलॉजिकल साइंस में बात कर लेते हैं, इसमें एसओपी मैंडेटरी है। एसओपी, ये एसओपी क्या है, ठीक है, जो फार्मा ये स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए मतलब होगा स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोटोकॉल, लेकिन यहाँ पे जो यहाँ पे एसओपी का मतलब है स्टेटमेंट ऑफ पर्पस। तो स्टेटमेंट ऑफ पर्पस कैसे लिखते हैं, क्या चीज़ है ये, इसके लिए मतलब इससे लोग इतना डर जाते हैं कि वो पीएचडी के लिए फिर आगे अप्लाई ही नहीं करते हैं। वो ऐसे फॉर्म्स ढूंढते हैं कि जहाँ पे एसओपी की ज़रूरत ही ना हो। लेकिन मैं बता दूं मैक्सिमम जगह आप या तो आपको एसओपी देना पड़ेगा, या तो रिसर्च प्रपोजल देना पड़ेगा, या फिर कहीं कहीं की जगह तो दोनों देना पड़ता है। तो मैं इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊंगा कैसे एसओपी लिखते हैं, कैसे रिसर्च प्रपोजल लिखते हैं। इस सब शॉर्ट समरी बता दूं, अगर एसओपी लिखना है आपको तो एसओपी में चार चीजों का ध्यान रखिएगा। पहला, आप पीएचडी क्यों करना चाहते हैं, वाई पीएचडी, ठीक है। तो सब एसओपी में चार पैराग्राफ इंक्लूड होते हैं। पहले पैराग्राफ में आपको अपनी, अपनी डिटेल्स देनी है और क्यों आप पीएचडी करना चाहते हैं, ठीक है। सेकंड में आपको पैराग्राफ में लिखना है आपकी डिटेल्स, एकेडमिक डिटेल्स, कि आपने कहाँ से बीएससी कर रखा है, बीएससी में कोई क्या प्रोजेक्ट कर रखा है, देन एमएससी कहाँ से कर रखा है, एमएससी में कोई एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज कर सक कर रखी है, कोई प्रोजेक्ट कर रखा है, उसके बारे में। थर्ड पैराग्राफ में आपको देना है वो ही इंस्टीट्यूट क्यों, लाइक आपको IISER Thiruvananthapuram से ही पीएचडी क्यों करना है। तो इसमें बता सकते हैं कि आईसर में जो रिसर्च होती है मुझे इसमें इंटरेस्टेड है, ठीक है, उसमें आप उस इंस्टीट्यूट के बेनिफिट बता सकते हैं। और फोर्थ पॉइंट में आपको कंक्लूड करना है या फिर अपने कोई आ, कोई एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी कर सक कर रखा है जो रिसर्च रिलेटेड यूजफुल है तो उसको बता सकते हैं। तो एसओपी में आपको चार चीजों का ध्यान रखना। पहले पैराग्राफ में आपको बत, आप, आपकी डिटेल्स देनी है और क्यों आप पीएचडी करना चाहते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ में आपको बताना है आपकी एकेडमिक डिटेल्स, कहां से आपने बीएससी कर रखा है, कहां से एमएससी कर रखा है। थर्ड में बताना है वही इंस्टीट्यूट क्यों, लाइक अगर आपको इसमें IISER Thiruvananthapuram में पीएचडी करना है तो IISER Thiruvananthapuram से ही क्यों, कोई यूनिवर्सिटी क्यों नहीं। इसमें बता सकते हैं आपको क्या कि जो मुझे रिसर्च करना है वो आपके यहाँ की कराई जाती है तो मुझसे इसलिए इंटरेस्टेड है। फोर्थ में आप कंक्लूड कर सकते हैं, साथ ही साथ कोई अपनी जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी कर रखी है तो बता सकते हैं। ध्यान रखिए एसओपी के लिए मैं एक और डेडिकेट एसओपी साथ साथ रिसर्च प्रपोजल के लिए एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊंगा, कुछ सैंपल दिखाऊंगा और पूरी डिटेल में बताऊंगा कैसे आपको एसओपी या रिसर्च प्रपोजल लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट बताया कि इंटरव्यू जो इंटरव्यू हाइब्रिड मोड में होगा, लाइक कि ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों होगा। साथ ही साथ दो राउंड ऑफ इंटरव्यू होंगे, दो राउंड ऑफ इंटरव्यू होंगे। और अगर कैंडिडेट्स का नंबर बढ़ता है, लाइक कि जो उन्होंने एस्टिमेट किया है उससे नंबर ऑफ कैंडिडेट ज्यादा हुआ, तो साथ ही साथ एक रिटर्न टेस्ट भी होगा, उसके बाद फिर से दो राउंड ऑफ इंटरव्यू होंगे, ठीक है। तो इंटरव्यू हाइब्रिड मोड में होगा, टू राउंड ऑफ इंटरव्यू होंगे, लेकिन अगर कैंडिडेट्स का नंबर उनके एस्टिमेट के हिसाब से बढ़ेगा तो एक रिटर्न एग्जामिनेशन होगा। रिटर्न में जो है कुछ बायोलॉजी से क्वेश्चन आएंगे, मास्टर बीएससी मास्टर्स या बीएससी बायोलॉजी से क्वेश्चन आएंगे, साथ साथ ट्वेल्थ लेवल की फिजिक्स केमिस्ट्री भी आएगी, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो एप्लीकेशन थर्टीन अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट है फोर नवंबर, तो आपको फोर नवंबर तक से फिल करना है। और टेंटेटिव डेट्स इंटरव्यू के third fourth of week of November. तो बायोलॉजिकल साइंस में थर्ड जो अक्टूबर का थर्ड या फोर्थ वीक होगा उसमें इंटरव्यू कंडक्ट किए जाएंगे। तो एप्लीकेशन कब स्टार्ट हो चुका है, थर्टीन अक्टूबर का एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट है फोर नवंबर। और साथ ही साथ थर्ड फोर्थ वीक तक आपको इंटरव्यू की डेट्स आ जाएंगे, इस दौरान इंटरव्यू की कराए जाएंगे।
तो होप कि मैंने काफ़ी डिटेल्स बता दी हैं। अगर आप इसके बाद भी आपको कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उससे जरूर सॉल्व करेंगे। जो भी आपकी क्वेरीज है इससे रिलेटेड हम, या फिर कोई भी क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम जरूर से बताएंगे। तो जाते जाते एक समरी बता देता हूँ। एक IISER Thiruvananthapuram में PhD एडमिशन है, इसके लिए MSc Biology एलिजिबल है या फिर उससे रिलेटेड कोई भी अप्लाइड फील्ड्स। साथ ही साथ आपका एमएससी में 60% या 6.5 सीजीपीए होना चाहिए और साथ ही साथ कोई भी जेआरएफ या गेट क्वालिफाई होना चाहिए। और जो एसओपी एसओपी बताया, चार चीजें आपको उसमें रखनी है। पहला आप, आपकी डिटेल्स, क्यों PhD करना चाहते हैं। सेकंड, अभी तक का आपका एकेडमिक डिटेल्स। थर्ड, लाइक कि वही इंस्टीट्यूट की वो। चौथा, कंक्लूजन। ठीक है, याद रखिएगा एसओपी से रिलेटेड मैं एक डिटेल वीडियो जरूर लेके आऊंगा, साथ ही साथ रिसर्च प्रपोजल से। ठीक है, तो कोई भी अगर आपको क्वेरी है तो जरूर बताइएगा। Thank you and bye bye, take care.